एक ऐसा वकील जिसके सामने जज तक असहाय महसूस करते थे, जिसके नाम भर से जज केस का फैसला लिखने से पहले हजार बार सोचते थे। एक ऐसा वकील जो जजों की आंखों में आंखें डालकर बात करता था। वो था तो वकील, लेकिन उसका कद जजों से भी बड़ा था। ये कोई और नहीं, राम जेठमलानी थे। राम जेठमलानी एक केस को लड़ने के लिए 25 लाख से 1 करोड़ तक की फीस लेते थे। कई वकीलों के मुताबिक किसी केस में सिर्फ जेठमलानी का नाम जोड़ने या उस केस को पढ़ने की फीस भी उनकी 25 लाख रुपए होती थी। राम जेठमलानी जब किसी केस के लिए जाते थे तो प्राइवेट जेट से जाते थे और सबसे महंगे होटल के सबसे महंगे स्वीट में रहते थे। इसके साथ ही इन्होंने देश के कई गरीब लोगों के मुकदमे मुफ्त में भी लड़े थे। जेठमलानी की गिनती देश के सबसे महंगे वकीलों में होती थी। रिपोर्ट्स के मुताबिक जेठमलानी ने दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal से arun jaitley के खिलाफ मानहानि केस की पैरवी के लिए तीन दशमलव चार दो करोड़ रुपए की फीस मांगी थी। 2014 में जेठमलानी ने चुनाव आयोग को अपनी संपत्ति का ब्यौरा दिया था, जिसके अनुसार राम जेठमलानी के पास उनसठ करोड़ साठ लाख की चल संपत्ति है और पांच करोड़ की अचल संपत्ति है। आपको बता दें कि राम जेठमलानी के पास 10 लाख रुपए का कैश था और इसके अलावा उनका बैंक बैलेंस 2 करोड़ रुपए से भी ज्यादा का था। वहीं इन्होंने 21 करोड़ रुपए शेयर्स में इन्वेस्ट कर रखे थे। इनके पास 26 लाख रुपए के वाहन थे, जिसमें एक मर्सिडीज कार थी और एक होंडा सिटी थी। सोने का ज्यादा शौक ना होने के कारण इनके पास सिर्फ 5 लाख रुपए के आभूषण ही थे। सबसे बड़ी खासियत ये थी कि राम जेठमलानी पर एक भी रुपए का लोन नहीं था और ना ही इन्होंने कोई एलआईसी पॉलिसी ली थी। जेठमलानी 1 करोड़ के घर के मालिक थे। इन्होंने गुड़गांव में अपना बंगला बनवा रखा था। इसके अलावा इनके पास 4 करोड़ रुपए की एक बिल्डिंग भी थी जो कि मुंबई में है। राम जेठमलानी ने अपने करियर में ना जाने कितने केस लड़े और ना जाने कितने केस जीते। कहने वाले तो उन्हें गुनाहों का देवता भी कहते हैं, क्योंकि राम जेठमलानी ने कई ऐसे केस लड़े जिनको लेकर उनकी आलोचना भी हुई, मगर जेठमलानी ने कभी किसी की नहीं सुनी।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें ट्विटर पर और लाइक करें फेसबुक पर। और ज्यादा जानकारी के लिए newsnasha की वेबसाइट पर जाएं। आपको टाइप करना होगा सिर्फ news nasha.